अगर आप UPSC या फिर स्टेट पीएससी या फिर किसी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें जनरल स्टडीज़ हो, तो इंडियन Polity उसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट है और उसके लिए एम Laxmikant बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। अब ये बुक बल्कि है और इसको एग्ज़ाम में कैसे रिवाइज़ किया जाए, मैंने इसके लिए सेवन डेज़ रखे हैं। How to revise Indian polity M Laxmikant in seven days. Chapters को इस तरह से डिवाइड किया है ताकि एफिशिएंटली आप सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों को रिवाइज करें। आइए देखते हैं। टोटल इलेवन पार्ट्स हैं इसमें दिए हुए। चैप्टर्स को इलेवन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पार्ट वन में कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क है। कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में सबसे पहले हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। ये फिफ्थ एडिशन की बुक है। अगर आपके पास नई एडिशन है या फिर पुरानी वाली है तो भी लगभग सबकी सब चीज़ें सेम ही होंगी। कुछ चैप्टर्स एडेड हैं नए वाले में, तो वो आप किसी से लेकर के फोटोकॉपी करवा सकते हैं। हर बार नई किताब खरीदने की ज़रूरत नहीं है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में आपको एक्ट्स जितने भी हैं सेवनटीन सेवेंटी थ्री से लेकर के नाइनटीन फोर्टी सेवन तक इसको बहुत ही अच्छे से पढ़ना है, बारीकी से पढ़ना है इसको। इसमें वन आवर आप लगा सकते हैं क्योंकि इससे कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इस क्वेश्चन को आपको रॉन्ग नहीं करना है क्योंकि ये एकदम डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, ये कर लिया हमने। फिर मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में एक बार आप कॉम्पोजिशन पढ़ लीजिएगा कि किस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली फॉर्म हुई, क्या क्या कॉम्पोजिशन था, क्वेश्चन पूछा जा चुका है इस पे। इसके बाद बाकी चीज़ें आप अभी के लिए छोड़ सकते हैं। कमेटी वगैरह पे पहले क्वेश्चन पूछा जा चुका है, अब के लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं। फिर है salient features of the constitution. एक बार बस देख लेना है, वैसे तो आप आगे जब चैप्टर्स पढ़िएगा तो सैलिएंट फीचर्स आपको खुद ही पता चल जाएंगे। फिर है प्रियम्बल। प्रियम्बल में आपको कीवर्ड्स पढ़ लेना है, टेक्स्ट प्रियम्बल का जरूर पता होना चाहिए, क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा गया है कई बार। कीवर्ड्स देख लेना है और preamble as part of the constitution और अमेंडेबिलिटी ऑफ द प्रियम्बल, इसको करने में आपको थर्टी मिनट से भी कम का समय लगेगा, तो इसको कर लेना है। चैप्टर फाइव में है यूनियन एंड टेरिटरी, पार्लियामेंट का power to reorganise the state, इसको एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे। और evolution of states and union territories, इसको अगर आपने पहले नहीं टच किया है तो इसको आप छोड़ सकते हैं, अगर टच कर लिया है तो इसको रिवाइज कर लेना है। सिटीजनशिप को हम लोग ये पूरा चैप्टर नहीं पढ़ेंगे यहाँ से। सिटीजनशिप का जो करंट अफेयर से रिलेटेड आप देखिए सर्च करके कि क्या चेंजेस आया है सिटीजनशिप एक्ट में, उस तरह से रिलेट करके सिटीजनशिप को पढ़ना है। अब आ गए इसके इंपॉर्टेंट पार्ट में। ये सारा कुछ हम लोग डे वन में करेंगे। फंडामेंटल राइट, इसके लिए आपको मैक्सिमम टू आवर्स देने हैं क्योंकि ये कई बार हम लोग पढ़ चुके होते हैं, तो आप कोशिश करिए कि दो घंटे में ये पूरा ही कवर हो जाए। और दो घंटे इसलिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, तो दो घंटे लगा के बारीकी से इसको रिवाइज कर लेना है। So two hour in fundamental rights, thirty minutes in preamble of the constitution और एक घंटे आपके लग गए इसमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में। यहाँ इतना पढ़ने के बाद आप ब्रेक ले सकते हैं। फिर डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को भी दो घंटे लगा के पढ़ना है एटलीस्ट, और फंडामेंटल ड्यूटीज़ आपका थर्टी मिनट्स से ज़्यादा का टाइम नहीं लेना चाहिए। Then amendment of the constitution, इसको भी हम लोग करंट अफेयर से रिलेट करके पढ़ेंगे। जो रिसेंट अमेंडमेंट्स हुए हैं, तो जो टॉपिक है उसमें अगर वो करंट अफेयर से रिलेटेड है तो उसको ज़रूर रिलेट करना है। प्रोसीजर ज़रूर देख लेना है, कौन से टाइप्स के अमेंडमेंट होते हैं, किसमें हाफ ऑफ द स्टेट्स की ज़रूरत होती है, किसमें सिंपल मेजॉरिटी चाहिए, और क्या-क्या नए अमेंडमेंट हुए हैं रिसेंट में, वो आपको ज़रूर पढ़ लेना है। बेसिक स्ट्रक्चर भी न्यूज़ में था तो ये भी आपको करंट अफेयर से रिलेट करके पढ़ लेना है। तो ये आपका हो गया डे वन। डे वन में constitutional framework, acts, preamble, fundamental right, DPSP और फंडामेंटल ड्यूटीज़, ये आपकी प्रायोरिटीज़ हैं। बाकी चीज़ें अगर आप नहीं कर पा रहे तो स्किप कर सकते हैं। करंट अफेयर से रिलेट करके पढ़ना है आपको अमेंडमेंट को, सिटीजनशिप को और बेसिक स्ट्रक्चर को। ये आपका डे वन है। डे वन में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा आपको क्योंकि ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। डे टू में क्या कवर करना है? डे टू में हमारा है system of government. System of government, इसमें है parliamentary system, federal system, features देख लेंगे इसका और federal features of the constitution देख लेंगे, इसका यूनिटरी फीचर भी देख लेंगे। मेरिट्स डिमेरिट्स आप लॉजिक लगा के खुद समझ सकते हैं, तो इसको अभी revision पॉइंट ऑफ व्यू से आप अवॉइड कर सकते हैं। ये भी वैसे भी मेंस के क्वेश्चन ज़्यादा हैं तो फीचर पार्लियामेंट्री का जरूर देख लेंगे और फेडरल का फीचर देख लेंगे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या फेडरल फीचर्स हैं। Centre state relations, legislative relations में कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं वो देख लेंगे। बाकी सारी चीज़ें आप अवॉइड कर सकते हैं। इंटर स्टेट रिलेशन में इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट और इंटर स्टेट काउंसिल और जोनल काउंसिल, ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। एंड then final है इमरजेंसी प्रोविजन, इसमें नेशनल इमरजेंसी, प्रेसिडेंशियल और फाइनेंशियल इमरजेंसी, इन तीनों को शॉर्ट में कर लीजिए। अगर जल्दी से रिवाइज करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो बनाया हुआ है, बहुत क्विकली रिवाइज हो जाएगा चार से पाँच मिनट में, तो आप इस तरह से वीडियो देख के उसको रिवाइज कर सकते हैं। तो ये हो गया डे टू आपका। करंट अफेयर्स में डे टू में आपको सेंटर स्टेट रिलेशन को करंट अफेयर्स से रिलेट करके पढ़ना है और प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए, पार्लियामेंट्री फीचर, फेडरल फीचर और इमरजेंसी प्रोविजन, यही आपकी प्रायोरिटीज हैं इस पार्ट की। ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। डे थ्री में हमें कवर करना है एग्जीक्यूटिव को, तो जब हम लोग प्रेसिडेंट पढ़ेंगे, गवर्नर का चैप्टर भी उसी समय कवर कर लेंगे। इससे क्या होगा कि जो आर्टिकल्स प्रेसिडेंट से रिलेटेड हैं और जो पावर प्रेसिडेंट के हैं वो गवर्नर के कौन से आर्टिकल में है, इस तरह रिलेट करके पढ़ने से बहुत जल्दी याद हो जाएगा। उसी तरह से पीएम का जब पढ़ेंगे तभी सीएम का पढ़ लेंगे और जब सुप्रीम कोर्ट का पढ़ेंगे तभी हाई कोर्ट को भी पढ़ लेंगे, क्योंकि सेम पावर होती है, कुछ चीज़ें डिफरेंट होती हैं, तो जो क्या डिफरेंट है वो भी जानना ज़रूरी है। और सेम पावर सुप्रीम कोर्ट को किस आर्टिकल में मिला हुआ है, हाई कोर्ट को किस आर्टिकल में मिला हुआ है, ये भी जानना ज़रूरी है। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल थर्टी टू के तहत क्या मिला हुआ है, हाई कोर्ट को आर्टिकल टू ट्वेंटी सिक्स के तहत क्या मिला हुआ है। तो इनको एक साथ पढ़ेंगे, प्रेसिडेंट और गवर्नर। जैसे प्रेसिडेंट का डिस्क्रिशनरी पावर क्या है, गवर्नर का डिस्क्रिशनरी पावर क्या है, वीटो पावर प्रेसिडेंट का है, गवर्नर का है या नहीं है। ये चीज़ें आपको एक साथ पढ़ने से बहुत ही आसान हो जाएगा चैप्टर को कवर करना। फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जब पढ़ेंगे सेंटर का, उस समय स्टेट का भी एक बार देख लेना, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है तो वो मेहनत नहीं लगेगी और वो चैप्टर पूरी तरह से कवर हो जाएगा। तो मुश्किल से आपको इसको पूरा कवर करने में तीन से चार घंटे लगेंगे। ये हो गया आपका डे थ्री। डे फोर में हम लोग सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ पे आ जाएंगे, पार्लियामेंट पे। बहुत ही बारीकी से पढ़ना है। पार्लियामेंट में हमें क्या-क्या पढ़ना है। अभी मैंने वाइस प्रेसिडेंट नहीं कवर किया। वाइस प्रेसिडेंट को आप स्पीकर के साथ पढ़िएगा, स्पीकर ऑफ लोकसभा, ताकि दोनों के पावर का भी कंपैरिजन हो सके। तो जब हम लोग पार्लियामेंट करेंगे उसी समय स्पीकर को भी उसमें कवर करेंगे और उसके बाद तुरंत चले जाएंगे वाइस प्रेसिडेंट के चैप्टर पे, तो दोनों के पावर्स का भी कंपैरिजन हो सकेगा, दोनों का इलेक्शन किस तरह से होता है इसका भी डिफरेंस जल्दी से रिवाइज हो जाएगा। पार्लियामेंट में क्या-क्या पढ़ना है, सिस्टम ऑफ इलेक्शन हमें पता है, कंपोजिशन भी पता है, सेशन कब कब होता है, डिवाइसेस ऑफ पार्लियामेंट्री प्रोसीजर, जो भी जितने भी तरह के मोशन है, ज्वाइंट सिटिंग पे बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, budget in parliament, position of Rajya Sabha और पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस, ये इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन इस बार उठे हैं। पार्लियामेंट्री कमिटीज़, इसको भी कवर करना इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बार बार आता है कमिटीज़ पे। फोरम स्किप कर सकते हैं, पार्लियामेंट्री ग्रुप को स्किप कर सकते हैं आप। तो डे फोर में हम लोग कवर कर लेंगे पार्लियामेंट, उसके साथ ही स्टेट लेजिस्लेचर और जुडिशियल रिव्यू को भी। जुडिशियल रिव्यू पहले ही आपके कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में था, लेकिन अभी कवर करेंगे उसको। और इसके साथ साथ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, चूँकि जुडिशियल रिव्यू को करने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से थर्टी मिनट्स लगेंगे। तो फर्स्ट सिटिंग में आपको पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर करना है, बीच में एक ब्रेक लेंगे, फिर जुडिशियल रिव्यू पढ़ेंगे और फिर सेकेंड सिटिंग में सारे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ को कवर कर लेंगे। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ में क्या इंपॉर्टेंट है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ जब भी पढ़िएगा तो कॉम्पोजिशन देखिएगा, उनका अपॉइंटमेंट कैसे होता है और किस तरह से हटाया जाता है, powers and functions, appointment, removal, tenure और कॉम्पोजिशन। बस यही आपको ध्यान से पढ़ना है सारे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ में। UPSC, SPSC, election commission, finance commission, national commission for SC, national commission for ST, linguistic minorities के लिए कैग हो गया, अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया और advocate general of the state, ये सारा कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ में है। कौन सा नया कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी ऐड हुआ है वो भी आप पढ़ लीजिएगा, मुझे कमेंट में बताइएगा किसको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का स्टेटस मिला है। 2018 में एक्ट आया था जिससे कि national commission of for backward classes को कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बनाया गया है। तो वो कौन एक्ट भी याद रखिएगा, कौन सा वह एक्ट है वो और किसको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बनाया गया। तो इस तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को आपको पूरा कवर कर लेना है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज में जब नेशनल कमीशंस पे आइएगा तो उसमें ध्यान रखिएगा कि उसमें कौन मेंबर होते हैं। जैसे कि कई बार पूछा जाता है कि विमेन मेंबर कंपलसरी है या नहीं, तो इसको एक बार अच्छे से बारीकी से पढ़ लेना है। डे फोर हो गया हमारा।
डे फाइव में हमें क्या करना है? डे फाइव में नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज कवर करेंगे। स्पेशल एरियाज जो कि फिफ्थ शेड्यूल और सिक्स शेड्यूल में जो एरियाज आते हैं, कुछ स्टेट को स्पेशल प्रोविजंस हैं कुछ स्टेट के लिए, वो वाला चैप्टर कर लेंगे। यूनियन टेरिटरी कवर कर लेंगे। इसी के साथ सबॉर्डिनेट कोर्ट्स कवर कर लेंगे। आप चाहें तो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को जब पढ़ रहे हैं उस समय भी कवर कर सकते हैं, लेकिन ये चूंकि बड़ा चैप्टर नहीं है तो जिस दिन आपको रिलैक्स करने का मन हो उस दिन आप ये छोटे टॉपिक्स उठा सकते हैं। ग्राम न्यायालय कवर कर लेना है, क्वेश्चन पूछा जाता है, और ट्राइब्यूनल्स को कर लेंगे क्योंकि क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। डे डे फाइव हो गया। टॉपिक्स आप उस दिन उठा सकते हैं जिस दिन आप नहीं ज़्यादा कुछ करना चाहते हैं, तो उस दिन उठा करके ये आप कंप्लीट कर सकते हैं। मुश्किल से चार पाँच घंटे लगेंगे इसको कवर करने में। डे सिक्स में हम लोग लोकल गवर्नमेंट कवर करेंगे, cooperative societies, languages. Local government में आपका पंचायती और म्यूनिसिपैलिटीज दोनों ही आ गया। फिर डे सेवन में हम लोग करेंगे पॉलिटिकल पार्टीज, इलेक्शन और आरपीए एक्ट कर लेंगे। पॉलिटिकल पार्टीज में क्या कवर करना है, किसको नेशनल पार्टी का दर्जा मिला है, क्योंकि आपको अभी हाल फिलहाल में मिला है तो नेशनल पार्टी का दर्जा किस तरह से मिलता है तो वो एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इलेक्शंस कुछ स्टेट्स में हुए हैं तो इलेक्शन में के साथ साथ आपको एंटी डिफेक्शन एक्ट भी यहाँ पढ़ लेना है और आरपीए एक्ट दोनों को ही अच्छे से पढ़ लेना है, फिफ्टी फिफ्टी वन को, क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। राहुल गांधी को जिस तरह से डिस्क्वालीफाई किया गया है तो ये इंपॉर्टेंट हो गया है। ये हो गया डे सेवन। तो इन सात दिनों में हम लोगों ने लगभग सब कुछ इंपॉर्टेंट कवर कर लिया है। कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको दोबारा से रिवाइज करनी होंगी। तो डे सेवन में चूंकि कम टॉपिक्स हैं तो हम एक बार पार्लियामेंट को फिर से रिवाइज करेंगे, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को एक बार फिर से रिवाइज करेंगे, फंडामेंटल राइट को एक बार फिर से रिवाइज रिवाइज करेंगे। चूँकि ये फिर से दोबारा आप रिवाइज कर रहे हैं तो आपको कोशिश करना है कि थर्टी थर्टी मिनट्स में ये चीज़ें आप रिवाइज कर लें। धीरे धीरे revision का टाइम आपको कम कर दे करते जाना है। यही तरीका होता है revision करने का कि जिस चीज़ में आपको पहली बार पढ़ने में चार घंटे लगे तो नेक्स्ट टाइम वो आपको दो घंटे में रिवाइज हो जाना चाहिए। नेक्स्ट टाइम फिर वन आवर में, फिर थर्टी मिनट्स, इस तरह करके जब आप फाइनल revision में पहुँचे पहुँचे तो एक बार देखने से ही वो सारा कुछ आपको याद हो जाए। तो कोशिश करें कि revision का टाइम कर, करते जाएं तो एकदम कंसंट्रेटेड जिस्ट आपके दिमाग में रह जाएगा। तो ये सेवन डेज में ये इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको कवर कर लेनी है। और डे के एंड में इसी बुक में लास्ट ईयर के क्वेश्चंस दिए हुए होते हैं, वो उसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। जो भी चैप्टर्स आपने कवर किए हैं अगर उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जा रहे हैं, it means कि आपकी revision सही है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को ज़रूर सॉल्व कीजिएगा। अगर नाइनटीन सेवेंटी नाइन से लेकर के ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक के क्वेश्चंस रिवाइज करने हैं तो एक कंपाइलेशन है जिसका लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.